लोकेव मास्था का प्रतीक कही जाने वाली चट पूजा बड़े ही धुमधाम से मनाई गई संतान की लंबी उम्र वपरिवार की सुख सम्रिद्धी की कामना के साथ वरती महिलाओं ने चट पर्व पर निर्जल वरत रखकर डूपते और उकते सूरे को अर्ग दिया इस अवसर पर देश भर के तकरीबन सभी घाटों पर चट पूजा के लिए बनाएगा इस्थानों पर महिलाओं ने पूजा अरजना की तीन दिन से वरत रह रही महिलाओं ने चट माता को गन्ना, फल, फूलवत तमाम प्रकार के मिश्ठान आदी अरपित कर अपने पुत्रों की लंबी उम्रे की कामना की दो दिन के कटिन निर्जला वरत के बावजूत भी महिलाओं के चहरों पर पूजा के प्रती काफी उत्सहा दिखाई दिया, लोग अपनी ही धुन में मगन होकर नाचगा रहे थे पहले डूबते हुए सूरे की अर्ग देने के बाद आज उगते हुए सूरे को वरती महिलाएं, छटी मैया की मंगल गान करते हुए अपने अपने घर पहुँचने के बाद रातरी उपासना में जुट गए आज भोर में एक बार फिर महिलाएं उगते हुए सूरे को अर्ग देने पुना घाट पर पहुँची फिर उगते हुए सूरे की अर्ग देने के बाद महिलाओं ने जल ग्रहन कर उपवास दोड़ा इस अवसर पर बहर राइच में हर जगह भक्तों की भारी भीड देखने को मिली बेवस्था बहुत अच्छी लग रही है ये चट पूजा महापरव है ये हर सालों से भी अच्छा मनाया गया है योगी मोदी जी ने बहुत अच्छा बेवस्था किये मतलब चट पूजा ऐसे हर साल सभी लोग आते हैं मतलब बहुत अच्छा लग रहा है चट पूजा के लिए मतलब बहुत ही आस्ता है चट पूजा सची पूजा है जो भी मानों से पूरी हो जाती है इस प्रकार दो दिन तक चली कड़ी उपासना के बाद आज छट पूजा का समापन हो गया सेने उसके लिए बहराइच से महम्मद अकील की रिपोर्ट